मोदी सरकार ने बहुत बड़ा फैसला लिया है। फैसले के तहत गरीब सवर्णों को 10 परसेंट आरक्षण देने का निर्णय लिया है। अब इसकी तैयारी है कि इसे संसद में लाया जाएगा, इसके साथ संविधान संशोधन करना पड़ेगा और उसके बाद आरक्षण दिया जाएगा। संसद में क्या होगा, विपक्षी दल क्या रुख अख्तियार करेंगे, ये तो भविष्य बताएगा। लेकिन चूंकि चुनाव के ऐन पहले ये सब कुछ हुआ है, इसलिए इसका तत्काल इफेक्ट पड़ना लाजमी है। क्या ये ऐसा पहली बार हुआ है? नहीं, इसके पहले भी ऐसा सवर्णों को आरक्षण देने की कोशिश हुई थी। कब, क्यों और कैसे या फिर उसका क्या हस्त्र हुआ, मैं आपको बताऊंगा। मैं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल अब की बार जो फैसला हुआ है वो लोकसभा चुनाव 2019 से दो तीन महीना पहले ये फैसला किया गया है। माना ये जा रहा है कि चूँकि SC ST Act में बदलाव के बाद सवर्ण नाराज़ था और काफ़ी संख्या में नोटा में भी वोट पड़ा था, उसको लेकर के जो राज्यों से रिपोर्ट मिली, खास तौर से हिंदी पट्टी के तीन राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, और इस बीच आरएसएस ने जो केंद्रीय नेतृत्व को सलाह दिया, उसके आधार पे ये आनन फानन में Cabinet के सामने लाया गया और इसे पारित कराया गया। अब इसे जो है Lok Sabha में पहले पेश किया जाएगा, उसके बाद राज्यसभा में लाया जाएगा। चूँकि इसके साथ संवैधानिक संशोधन करना पड़ेगा, इसलिए विपक्ष को भी रजामंद करने की कोशिश होगी। और विपक्ष जो है सिर्फ इस आधार पे इसका विरोध नहीं कर सकता कि इस फैसले को मोदी सरकार ने लिया है इसलिए इसका विरोध करे, क्योंकि उसे भी सवर्णों का वोट चाहिए। 543 Lok Sabha की सीटों में से लगभग जो है 125 से 150 के बीच में ऐसी सीटें हैं जहां पे कि सवर्ण सीधे जो है दखल रखता है और हराने जिताने की स्थिति में होता है। इसलिए कोई भी दल इसका विरोध नहीं कर पाएगा। बसपा सुप्रीमो मायावती, रामदास अठावले, रामविलास पासवान सरीखे तमाम नेता जो है पहले इसका पहले इसकी पैरोकारी करते रहे हैं। तो Lok Sabha में यदि जब आएगा तब कौन सा दल क्या स्टैंड लेता है, किस कितना इसमें संशोधन की मांग करता है, ये तो बात की बात है। पहले मैं इतिहास को जरा गौर से देखेंगे तो आप पाएंगे कि सबसे पहले 1921 में, यानी कि जब अंग्रेज़ों की हुकूमत थी, तब मद्रास प्रेसिडेंसी में जातिगत समीकरण, जातिगत सरकारी आज्ञा पत्र जारी किया गया, जिसमें गैर ब्राह्मणों के लिए 44 परसेंट आरक्षण दिया गया था और ब्राह्मणों के लिए जो है 16 परसेंट आरक्षण दिया गया था। मुस्लिमों के लिए भी 16 परसेंट था और वर्गों के लिए था, लेकिन वो 1921 में जो है पहली बार ब्राह्मणों को 16 परसेंट आरक्षण दिया गया था। और उसके बाद यदि जब हम आते हैं तो जो बीपी सिंह सरकार ने मंडल कमीशन लागू किया, मंडल कमीशन के बाद देश में जो है बहुत ज़बरदस्त सवर्णों का आंदोलन चला था, छात्रों का आंदोलन चला था, जिसमें एक छात्र ने जो है आत्मदाह भी कर लिया था। और उसके बाद कुछ ऐसा देश में माहौल बना था कि सरकार से जो है सवर्ण नाराज़ हो गए थे। तब 1991 में जो नरसिंह राव सरकार थी, उसने भी सवर्णों को आरक्षण देने के लिए 10 परसेंट आरक्षण देने के लिए फैसला किया था। लेकिन जो इंदिरा साहनी का मसला आया सुप्रीम कोर्ट के सामने, उसमें वो खारिज हो गया था। और खारिज होने का आधार ये था कि आप जो है पचास परसेंट से ज़्यादा आरक्षण नहीं दे सकते। चूँकि संविधान में जो व्यवस्था है, यदि आर्टिकल 15 और 16 की बात करें तो वो लिंग, जाति, वर्ग, समुदाय के आधार पे जो है भेदभाव की मनाही करता है। लेकिन जो संविधान संशोधन बाद में हुए, इंक्लूडिंग पहला संविधान संशोधन जो पंद्रह चार सोलह चार जोड़े गए थे, उसमें ये कहा गया कि यदि अवसर की समानता, यदि ऐसा लगता है कि समुचित प्रतिनिधित्व किसी वर्ग, समुदाय, जात का नहीं है, तो आप अवसर की समानता उसको दीजिए, उसको स्थिति में लाइए, उसको आप रिजर्वेशन दे सकते हैं अपलिफ्टमेंट के लिए, लेकिन उसका तार्किक आधार होना चाहिए और उसका आंकड़ा भी आपके पास होना चाहिए कि समुचित प्रतिनिधित्व नहीं है। एक सबसे बड़ा जो इसमें रोड़ा है वो ये है कि क्या सिर्फ सामाजिक, सिर्फ सॉरी सिर्फ आर्थिक आधार पे जो है यदि पिछड़े हैं या कमज़ोर हैं तो आपको आरक्षण मिल सकता है? नहीं, उसके लिए सामाजिक और शैक्षणिक आधार होना जरूरी है। उसके साथ अर्थ भी जुड़ सकता है कि चूंकि आर्थिक रूप से ये कमज़ोर पड़े इसलिए सामाजिक रूप से भी पिछड़ गए, ऐसा सरकार चाहे तो आंकड़ा जुटा सकती है। एक तो बाधा इस के रास्ते में ये है कि ये सरकार को साबित करना होगा कि हाँ ये पिछड़ गए हैं और इनको अपलिफ्टमेंट की ज़रूरत है। दूसरा इसमें जो यदि सरकार देना चाहे कि क्या हो सकता है, तो ये 50 परसेंट वाला वाली बाधा फिर से आएगी, क्योंकि अभी तक 49.5 परसेंट आरक्षण है। तो उस उस स्थिति में क्या करना होगा कि दो तीन राज्यों का उदाहरण सामने है, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और राजस्थान, और भी कुछ राज्य हैं जहाँ पे कि आरक्षण मोर देन 50 परसेंट है, लेकिन उसको नवीं अनुसूची में रख करके बचा लिया गया है। तो अब सब कुछ डिपेंड इस बात पे करेगा कि सरकार कब कितना इसके लिए पेन लेती है, किस हद तक जाती है। एक बात और बताएं कि उन्नीस सौ इक्यानवे के अलावा 2006 में, 2003 में जब वाजपेयी सरकार थी तब उसने एक मंत्री समूह का गठन किया था सवर्ण को आरक्षण देने के लिए कि इस पर क्या किया जा सकता है। फिर बाद में जब मनमोहन सरकार 2004 में आ गई थी तो 2000 में कांग्रेस सरकार ने भी ऐसा, यूपीए सरकार ने भी ऐसा किया था, लेकिन उन कमेटियों का कोई रिजल्ट नहीं रहा। तो ऐसा नहीं है कि ऐसी कोशिश पहली बार हुई है, इसके पहले भी ऐसी कोशिशें होती रही है और कहीं ना कहीं अदालत जो है उस, उसको अदालतों ने कानूनी ग्राउंड पर उसको रिजेक्ट कर दिया। अब देखते हैं कि मोदी सरकार इसको कैसे आगे ले जाती है और कैसे अंजाम तक पहुँचाती है गरीब सवर्णों को ऊपर उठाने के लिए। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।